हेलो माई फ्रेंड्स कैसे हुआ आप आसा करता हूं मेरे दोस्त जहां भी होंगे बढ़िया होंगे सो मैं आज आपके लिए लेके आया हूं ये नया मोडल प्रेंस डिलक्स 4 और पूरा वर्किंग रेडियो है एक दर और इस ये जो रेडियो जब लूंच गुआ था तो ये प्रेंस डिलक्स 4 जो ये दिखाया गया है आपको सामने फर्स्ट मॉडल जो था और हम दिखाता हूं कितना डिफरेंस है दोना में ये पढ़ा है को ये देखो आप इसका डायलीं देखो सामने का ऐने देखो ये सागड मोडल था जो 1985 के आसपास लोंच हुआ था वह देख उसमें और इसमें कितना डिफ्रेंस है इसके जो स्क्रीन चार्ट है इसमें लिखा हुआ है निमेरिकल तो काफी अजीव है मतलब थोड़ा अलग ऐससे यह 1985 में रिलीज हुआ था और वह वाला वह पुराना मोडल है और उ इसका जो है पूरा वाइट है देखो आप इदर से पूर एकदम वाइट है यह देखो इसका वाइट बोड़ी बनाया है जो यह मोडल लोंच हुआ था है नैंट्यटिफाइफ में और यह दो सबसे फर्स्ट मोडल जो था वह यह वाला था फिलीप्स अ कफी अच्छा क्वाल्टी में बनाया गया था और इस रेडियो की जो आवाज है जो फर्स्ट मोडल जो था प्रिंस रिलक्स पोर का उसकी आवाज भी जादा है और इससे ज्यादा ही रहती है और मैंने अब इसमें दो महीने पुराने ओर्ड यूज कर रहा हूं उसके बावजूद विसकी साउंड क्वाल्टी है काफी परफेक्ट है क्योंकि मैंने देखा है बहुत सारे रेडियो में जो पुराने मोडल होते हैं जितना कम करण आप रेडियो को द की भी कमी होती है लेकिन सबसे ज्यादा कमी होती है करंट की अगर आप करंट पूरा दोगे रेडियो को तो पूरा वर्किंग करेगा अभी देखो यह अब मेरे पास दिन में 4-5 स्टेशन मिलेंगे आप ज्यादा नहीं मिलेगा थोड़ा डिस्टोर्शन भी रहेगा लेकि अच्छा वजेगा रेडियो काफी अच्छी वर्किंग है से रेडियो की अभी मेरे पास कुछ कम स्टेशन मिल रहे हैं और प्रफेक्ट वर्किंग है उपर देखो लिखा हुआ है फिलिप्स की ब्रैंडिंग और यहां पर प्रेंस ट्रास्मेंस लिखा हुआ है और पूरा वर्किंग है रेडियो एकदम कहीं कोई कमी नहीं है एकदम देखो इसका बोड़ी कितना फरक हैसमें देखो पीले कलर का बोड़ी बना हुआ इसका साइड़ों से यह पहला मोडल जब लॉंच किया था हुन्होंने प्रेंस डिलक्स पोर यह तब को मोडल है और इससे पीछे मोडल है उसका वेट काफी हावी है इसका भारी डीओ है काफी बारी है इसका जो बोडी है काफी अच्छा समान इसके अंदर लगा है इसमें ठोड़ा कंड़ अगयरा और जो लाए है ना उसमें उच्छ गुनों तावल लगार खेनों ने और इसका डायल स्विच्छ आप देख सकते हो बड़े-बड़े एक्सरों में लिखा हुआ है और इसका थोड़ा पतले एक्सरों में है क्योंकि ने